Hi guys welcome back NOOB GAMING अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम बहन भाइयों को। तो कैसे हो मेरे बहनों और कैसे हो मेरे भाइयों? तो बोले आज का वीडियो होने जा रहा है PUBG mobile के privacy and social settings के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है, मैं आप लोगों को सेटिंग में ले जाता हूँ। इसके बाद आप लोगों को नीचे आ जाना है privacy and social पे। तो ये जितने भी सारे सेटिंग है, आज मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि आप लोगों को ये किस किस काम में आपका सेटिंग आने वाला है। तो वीडियो आप लोगों ने पूरा देखना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो एंड वीडियो को भी लाइक कर दो। तो प्लीज़ पब्लिक यार वीडियो को लाइक करें। ये जितने भी सारी सेटिंग्स है privacy and social के, ये सारे मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताऊंगा, एक एक सेटिंग बताऊंगा कि आपका क्या काम करने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल चलते हैं अब अपने सेटिंग की तरफ और आप लोगों को एक्सप्लेन करके बताते हैं। सबसे पहले सेटिंग में आना है, इसके बाद privacy and social में। सबसे पहले भाई जो है in match like feature. In match like feature का आप लोगों को पता है कि आप यहाँ पे आते हो तो यहाँ पे आप लोगों को एक लाइक का बटन दिखता है। अब आप लोगों ने जाना है सेटिंग में, इसके अलावा आप लोगों ने जाना है कंट्रोल में, सही है। यहाँ पे कंट्रोल में जाने के बाद ये जो लाइक का बटन है ये देखो, ये मैं प्रेस कर रहा हूँ ना, इधर उधर कर रहा हूँ, ये आप लोगों को इन मैच में देखने को मिल जाएगा। तो आप इजीली इसके ऊपर टैप करोगे तो आपके टीममेट को लाइक जाएगा, सही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा जो ये सेटिंग है वो मैंने आप लोगों को बता दिया है, पहला वाला सेटिंग। अब चलते हैं भाई अपने सेकंड सेटिंग की तरफ आप लोग। तो हमारा जो दूसरा सेटिंग है वो स्वाइप आइसलैंड ब्रॉडकास्ट, इसको आप लोगों ने भाई इनेबल बिल्कुल नहीं करना, वरना आपके पास कोई बड़े बड़े प्लेयर आ जाएंगे, कोई बाहर मुल्क के वगैरह के आ जाएंगे, तो इसको आप लोगों ने डिसेबल ही रखना है क्योंकि ये आपके काम का फीचर नहीं है। इसके तो नेक्स्ट सेटिंग है हमारा भाई शो अदर प्लेयर कंपेनियन, सही है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है शो अदर कंपेनियन, इसके अलावा शो ओवन कंपेनियन, यानी कि अपना कंपेनियन आप दिखाना चाहते हो या नहीं दिखाना चाहते हो। मैंने डिसेबल किया हुआ है क्योंकि मेरे पास कोई कंपेनियन नहीं है। अब मैं आप लोगों को दिखा भी लेता हूँ, सही है। तो सबसे पहले तीसरा है भाई शो ओवन कंपेनियन टीपीपी। तो ये सारे सेटिंग एक ही सेटिंग है। इसका मतलब क्या होता है मैं आप लोगों को कंपेनियन दिखा देता हूँ कि सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पे आ जाना है। मेरे पास कोई भी कंपेनियन मौजूद नहीं है तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कंपेनियन, सही है। तो यहाँ पे आने के बाद मैं आप लोगों को जो कंपेनियन है ये है भाई, ये कबूतर है। अगर ये आपके पास होगा तो आप चाहते हो कि भाई मैं दिखाऊं अपने टीममेट को, तो आप लोगों ने इनेबल करना है। अगर आप लोगों ने किसी दूसरे का देखना है, यानी कि किसी दूसरे का प्लेयर के पास हो और आप देखना चाहते हो, फिर भी आप लोगों ने इनेबल रखना है। तो ये आप लोगों के पास पता है भाई कंपेनियन का बहुत सारे कंपेनियन आ चुके हैं, घोड़े गधे वाले भी। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दूसरे भी दिखा देता हूँ, अभी यहाँ पे मौजूद नहीं है। तो ये देखें पब्लिक, ये सारे कंपेनियन हैं, ये देखें ये जितने भी सारे हैं। अगर आपको आप चाहते हो कि आपके टीममेट के आपको दिखे या फिर आपका कंपेनियन दिखे, तो इसको आप लोगों ने इनेबल कर देना है। तो नेक्स्ट है भाई हमारा यहाँ पे अलाउ टीम रिकमेंडेशन, इसको भी आप लोगों ने इनेबल रखना है, कभी भी ऑफ नहीं रखना है। अगर आपको कोई भी टीम रिकमेंडेशन भेजता है, यानी कि कोई भी बंदा बोलता है कि आ जाओ मेरे साथ खेलो, अगर आप गेम में हो तो अगर आपका इनेबल होगा तभी उसको पता चल जाएगा, वरना आपको पता नहीं चलेगा। तो इसको इनेबल कर देना है। इसके अलावा अलाउ फ्रेंड रिकमेंडेशन, इसको भी आप लोगों ने इनेबल रखना है, सही है। अगर आपका कोई फ्रेंड आता है, आपको बुलाता है मैच के लिए, आप टीडीएम में हो तो इसको इनेबल करोगे तभी आप लोगों को वो यानी कि बुला सकेगा, वरना विदाउट नहीं बुला सकेगा। तो नेक्स्ट सेटिंग की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट सेटिंग है भाई हमारा allow other to see result, सही है। अब ये क्या होता है रिजल्ट भाई आप लोगों को पता है, यहाँ पे मैं किसी के भी प्रोफाइल में जाता हूँ, सही है, तो यहाँ पे आप लोगों ने इसको इनेबल कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे आओगे तो इसका जो रिजल्ट है इसको अगर आप इनेबल करोगे तो उसका जो रिजल्ट है वो ये शो हो जाएगा। ये देखो ना, अगर आपका कोई बंदा रिजल्ट आप चाहते हो कि मेरा ये रिजल्ट ना देखें तो भाई सिंपली आप लोगों ने करना क्या है, इसको डिसेबल कर देना है। अब यहाँ पे सेटिंग में आ जाता हूँ, प्राइवेसी एंड सोशल में जाते हैं एंड यहाँ पे आप लोगों को पता है अलाउ टू सी रिजल्ट, इसको आप लोगों ने इनेबल करोगे तो इनेबल करोगे आपका जो मैचेज है वो दिखा लेगा दूसरों को। अगर आप चाहते हो डिसेबल रहे तो भाई डिसेबल कर सकते हो, हाइड कर सकते हो, तो मैंने तो इनेबल किया हुआ है। इसके अलावा शो आउटफिट भाई आपके पास जो, अ, यानी कि कुछ पहना हुआ है, आपको कोई ड्रेस पहना हुआ है, अगर आप चाहते हो कि आपके फ्रेंड को दिख जाए या किसी और को, तो आप इसको इनेबल कर सकते हो, वरना आप इसको डिसेबल रखते हो। तो मैं तो इनेबल करता, कोई इसका फ़ायदा नहीं है भाई, दिख जाए ना दिख जाए, हमारे पास तो कोई माइथिक वगैरह आउटफिट नहीं है। तो नेक्स्ट सेटिंग है भाई allow other to view popularity. भाई पॉपुलैरिटी का तो आपको पता है, यहाँ पे देखें भाई मैं आप लोगों को पॉपुलैरिटी दिखा देता हूँ सीधा, ये है पॉपुलैरिटी। अगर आप चाहते हो कि भाई मेरे जो, अ, ये पॉपुलैरिटी है ये मेरे फ्रेंड को शो हो तो आप इसको इनेबल रखो। अगर आप चाहते हो कि भाई मेरा जो पॉपुलैरिटी है वो फ्रेंड को ना शो हो, हाइड हो जाए मेरा पॉपुलैरिटी, तो आप लोगों ने सिंपली करना क्या है, सेटिंग में आ जाना है। इसके अलावा प्राइवेसी सोशल एंड सीधा भाई इसको आप लोगों ने पॉपुलैरिटी वाले को यानी कि डिसेबल कर सकते हैं, मैं तो इनेबल ही रखता हूँ। इसके अलावा allow to see days play, आप चाहते हो कि भाई आपके फ्रेंड को पता चले आप कितने दे-, दिन से खेल रहे हो या फिर आप कितने दिन से ऑफलाइन हो, तो आप ये चाहते हो कि भाई मेरे फ्रेंड को सब कुछ दिख जाए तो आप इसको इनेबल कर सकते हो, वरना इसको आप डिसेबल रख सकते हो। तो इसके अलावा नेक्स्ट सेटिंग की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है भाई allow other to view teammate evolution. अब टीममेट एवोल्यूशन का क्या मतलब है कि अगर आप खेल रहे हो, आपके, आपको कोई आपका फ्रेंड स्पेक्टेड कर रहा है तो आप चाहते हो कि भाई वो मेरे फ्रेंड को भी देखे, तो आप इसको इनेबल कर दोगे, विदाउट आप इसको डिसेबल रख सकते हो। तो इसके अलावा नेक्स्ट है भाई accept team invite for strangers. अगर आप खेल रहे हो चेयर पार्क में कहीं भी खेल रहे हो तो आप चाहते हो कि भाई, अ, मेरे पास इन्वाइट आ जाए, सही है, विदाउट आप इसको ऑफ कर सकते हो। मैं तो भाई इनेबल करता हूँ क्योंकि मैं कहीं पे भी होता हूँ मेरे फ्रेंड का इनवाइट आ जाता है, तो इसको आप लोगों ने इनेबल कर देना है। इसके अलावा भाई अलाउ स्पेक्टर्स, अगर आप चाहते हो कि भाई आप खेल रहे हो, कोई आपका फ्रेंड है वो आपको स्पेक्टेट कर रहा है यानी कि आपको देखना चाहता है, तो क्या आपको वो देखे या ना देखे वो आपका मर्जी है। मैं तो भाई इसको इनेबल कर देता हूँ, आप भी इसको इनेबल करें ताकि आपका कोई फ्रेंड आ जाए तो वो आपके गेम को वॉच कर सके। तो नेक्स्ट सेटिंग की तरफ चलते हैं, वो है भाई अलाउ रिजर्वेशन, सही है। अगर आप मैच खेल रहे हो, फिलहाल यहाँ पे मैं आप लोगों को फ्रेंड को दिखा देता हूँ, ये देखिए मेरे फ्रेंड, अ, खेल रहे हैं, सही है। तो यहाँ पे मैं इस बंदे को रिजर्वेशन अगर आप बेचोगे तो उसे पता चल जाएगा कि भाई मेरा फ्रेंड आ चुका है, तो इजीली आप इस तरह रिजर्वेशन बेच सकते हो। विदाउट अगर आप चाहते हो कि मेरे पास कोई भी बंदा इस तरह रिजर्वेशन ना भेजें तो आप इसको ऑफ कर सकते हो, सही है। तो मैंने तो भाई इसको ऑन किया हुआ है क्योंकि मेरे फ्रेंड आते हैं तो इसको मैं इनेबल ही रखता हूँ। इसके अलावा नेक्स्ट सेटिंग है भाई receive messenger invite while offline. अगर आप ऑफलाइन है, आपका फ्रेंड, आप चाहते हो कि भाई मैं उसे मैसेज कहूँ आ जाओ भाई PUBG में, मैंने तो इनेबल किया, मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ कि आप किस तरह मैसेज कर सकते हो। अब ये देखिए मैसेंजर का ऑप्शन है, अगर आप भी चाहते हो कि आपका भी ये मैसेज का ऑप्शन ऑन रहे तो आप उसको ऑन कर सकते हो इस सेटिंग को, विदाउट आप इसको डिसेबल कर सकते हो, सही है। तो यहाँ पे देखिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, privacy and social में जाते हैं तो सीधा आप लोगों को ये जो मैसेंजर का ऑप्शन है मैं इसका इनेबल है, तो मेरा शो होता है। अगर कोई भी फ्रेंड मुझे, अगर आपका अकाउंट फेसबुक से हो, अगर आपका फेसबुक से नहीं होगा तो ये ऑप्शन आपके किसी काम का नहीं है। इसके अलावा नेक्स्ट है भाई allow others to view chat cloud. Cloud का तो आपको पता है भाई, अलाउड अदर आपका कोई भी बंदा यानी कि क्लाउड देख सकता है, तो इसको भी आप लोगों ने इनेबल ही रखना है। इसके अलावा पर्सनल स्पेस incognito मोड, सही है। इसका क्या मतलब है कि अगर आपका profile है, सही है, यहाँ पे कोई भी बंदा अगर आपके profile में आता है, यानी कि आप चाहते हो कि कोई भी बंदे के आप किसी भी के भी profile में जाते हो, विजिट करते हो और उसको पता नहीं चले, यानी कि आपके profile में कोई भी बंदा आता है तो आप चाहते हो कि भाई मुझे पता चल जाए, तो आप लोग इनेबल कर सकते हो, विदाउट आप इसको डिसेबल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने तो इसको भाई इनेबल किया हुआ है, तो मैंने तो भाई इसको इनेबल किया हुआ है, बाकी आपका मर्जी है कि आप चाहते हो कि इसको इनेबल करो डिसेबल करो, वो आपके यानी कि मन में है। इसके अलावा साइनर्जी नोटिफिकेशन, अगर आपको कोई भी बंदा पॉपुलैरिटी भेजता है और आपको लॉबी में यहाँ पे कोई बाइक वगैरह शो होता है तो आप लोगों को यानी कि इसको इनेबल करना चाहिए। अगर आप चाहते हो कि भाई मेरे को बहुत सारे बंदे पॉपुलैरिटी भेजते हैं, मैं डिस्टर्ब हो जाता हूँ, तो उसको आप डिसेबल कर सकते हो। तो मेरे को तो कोई वैसे पॉपुलैरिटी भेजता नहीं है, इसलिए मैंने इनेबल किया हुआ है। तो नेक्स्ट सेटिंग की तरफ चलते हैं भाई। नेक्स्ट सेटिंग है हमारा यहाँ पे allow to other see connection. Connection का आपको पता है भाई, ये ब्राउन बीफी वगैरह, सही है। तो कनेक्शन का क्या मतलब होता है, यहाँ पे देखिए मेरे साथ कोई भी बंदा लॉबी में खड़ा हुआ है, सही है, buddy में, तो आप चाहते हो कि भाई आपका कोई भी पार्टनर नहीं देखे, यानी कि हाइड रहे आपका पार्टनर, तो आप इस सेटिंग को ऑफ कर सकते हो। विदाउट आप इसको इनेबल कर सकते हो, क्योंकि मैंने तो इनेबल किया है। बहुत सारे बंदे ऐसे हैं कि वो अपने पर्सनल वगैरह नहीं दिखाना चाहते लोगों को, तो आप इसको ऑफ कर सकते हो। आपका भी मन है कि मैं इसको ऑफ करूं या फिर ऑन करूं, तो मैंने तो भाई इनेबल किया है। आपका मर्जी है कि आपका पार्टनर अगर किसी दूसरे को दिख जाए, अगर आप चाहते हो कि मैं नहीं दिखाऊंगा तो इसको आप डिसेबल रख सकते हो। नेक्स्ट सेटिंग है भाई, ये सारे एक ही सेटिंग है, अलाउ टू अदर यानी कि कनेक्शन वाला पूरा एक ही सेटिंग है। नेक्स्ट है भाई हमारा show royal pass information. Royal pass का इन्फॉर्मेशन ये है कि अगर आप चाहते हो कि भाई आ, कोई बंदा देखे आपने royal pass लिया है या नहीं लिया है, अगर आप चाहते हो कि मेरा मैंने royal pass लिया है लेकिन मेरे फ्रेंड को पता नहीं चले, तो इसको आप डिसेबल कर दो। तो इसको मैंने इनेबल किया हुआ है। दूसरा भाई Allow to view royal pass profile कहते हैं कि भाई आपका जो प्रोफाइल है वो कोई विजिट करे और आप चाहते हो कि उसको सब कुछ दिख जाए तो इसको आप इनेबल करो। नेक्स्ट है भाई यहाँ पे एयरप्लेन फिनिश वाला ये आपकी किसी काम का नहीं है ऑप्शन। इसके अलावा नेक्स्ट है भाई allow friend to me to chair park. अगर तो आप चाहते हो कि भाई कोई भी बंदा मुझे फॉलो करे चेयर पार्क में मेरे को दिख जाए, यानी कि अगर आप चेयर पार्क में जाते हो कोई भी फ्रेंड आपका आता है वो आपको इजीली देख सकता है। अगर आप चाहते हो कि वो मुझे नहीं देखे तो आप इसको डिसेबल कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे इनको गर्लफ्रेंड वगैरह होते हैं तो उनको वो भी भाई वो डिसेबल रख सकते हैं। तो इसके अलावा नेक्स्ट है भाई हमारा allow strangers to follow me to chair park. अगर आप चाहते हो कि आपका फ्रेंड आपको फॉलो करे, एक ही सेटिंग है पूरा। तो नेक्स्ट सेटिंग की तरफ चलते हैं भाई, रीजन फीचर। रीजन फीचर को आप पाकिस्तान रख सकते हो, ये आपका मर्जी है जो भी आप रखो। नेक्स्ट है भाई allow to other view my location. अगर आप चाहते हो कि आपका बंदा कोई को दिख जाए कि आप सिंध के हो, कराची के हो, तो आप इसको इनेबल रख सकते हो, विदाउट आप इसको डिसेबल कर सकते हो। नेक्स्ट है भाई हमारा रिसीव रेडियो मैसेज, इसको भी आप लोगों ने यानी कि इनेबल कर देना है। और नेक्स्ट है भाई display into friend season ranking. अगर आप चाहते हो कि मेरा जो सीज़न रैंकिंग है वो मेरे फ्रेंड को पता नहीं चले तो इसको आप डिसेबल रख सकते हो, वैसे आप इसको इनेबल रख सकते हो। नेक्स्ट है भाई शो बर्थडे। अगर आप चाहते हो कि आपका बर्थडे आपके फ्रेंड को दिख जाए और आपको सेलिब्रेट करे तो इसको आप इनेबल करो। नेक्स्ट है भाई हमारा show personal status. Personal status भाई क्या होता है कि अगर आप यहाँ पे स्टेटस रखते हो, ये देखो भाई यहाँ पे जाते हैं, ये जो स्टेटस है मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे आना है और यहाँ पे मूवमेंट में आना है और ये है भाई हमारा स्टेटस, सही है, फ्रेंड स्टेटस और माय स्टेटस। अगर मैं यहाँ पे कोई स्टेटस देता हूँ और मैं चाहता हूँ कि भाई मेरे फ्रेंड को शो हो जाए तो इसको आप इनेबल करें, विदाउट आप इसको डिसेबल रख सकते हैं। तो यही थे भाई आज के जितने भी सारे प्राइवेसी एंड सोशल के सेटिंग्स थे, मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिए हैं। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दें।